I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good.
आज यहाँ पर जो मैं आप लोगों के साथ में DIY share कर रही हूँ ये बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही कलरफुल है और इसको आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसे बालकनी में भी यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने घर के अंदर भी। ये बहुत सुंदर होता है और ना ये ऊन से बनता है और बनता भी बहुत ईजी है। आप बैठे-बैठे इसको कहीं पर भी बना सकते हैं। तो कुछ भी नहीं करना होता है, आपके पास जितने भी कलरफुल ऊन वगैरह रखी हैं आप उनको ले लीजिए। मेरे पास ये देखिए ऊन वगैरह मैं रखती हूँ क्योंकि मुझे ज़रूरत पड़ती ही रहती है। तो इसके लिए देखिए मैंने ना ये मोटा वाला क्रोशिया लिया है। ये मोटा वाला क्रोशिया आपको कहीं पर भी मिल जाएगा और इसके अंदर एक बारीक वाला क्रोशिया होता है वो नहीं चलेगा, इसके लिए आपको ऊन वाला क्रोशिया ही लेके आना पड़ेगा। तो ये काफ़ी नंबर में आता है, मतलब आप एक दो तीन ऐसे नंबर मांगेंगे तो अपने अकॉर्डिंग आप देख लें और जैसी आपकी ऊन है उसके अकॉर्डिंग आप क्या करें, क्रोशिया जो है कि ये आप टूल लेके आ जाएं। तो कुछ नहीं करना है, आपको क्रोशिया चलाना आता ही होगा। इसको आप एक चेन बना लें, जैसे आप थोड़ी सी चेन बनाएंगे और उसके बाद क्या करेंगे, उसको फोल्ड कर देना है। तो जहाँ से आपने चेन बनानी स्टार्ट की थी और उसके बाद आपको दस पंद्रह बार आपने जो क्रोशिया है ना उसको चलाना है और वापस उसको मोड़ कर जो फर्स्ट वाली है ना उसके अंदर आप डाल के और वापस से क्रोशिया चला दे तो ये एक गोल मतलब राउंड में ये जो है कि शेप आ जाएगा। तो बहुत ही इजी है ये। मैंने ना आराम से बैठ के जैसे मेरे पैर में थोड़ा सा दर्द हो रहा था तो मैंने सोचा कि चलो आज मैं कुछ ऐसा DIY बनाती हूँ जिससे कि मैं एक जगह बैठकर और उसे आसानी से मैं बना सकूँ। तो आप देख पा रहे हैं ना, ये ऐसे हमको राउंड राउंड करना है। तो ऐसे करके हमें ना जितने भी कलरफुल आपके पास ऊन है उनके आप छोटे-छोटे सर्कल बना लें। तो जब कभी भी मैं ऐसे काम करती हूँ तो उस समय मैं पूरी तरीके से फ्री होती हूँ, यानी घर के जितने भी मेरे काम होते हैं वो सारे कंप्लीटेड होते हैं और उस वक्त मैं कोई अच्छा सा मतलब गाना वगैरह चला लेती हूँ और फिर उसके बाद यहाँ पर मैं बैठ के आराम से जो भी चीज़ मुझे बनानी होती है अपनी पसंद से मैं चीज़ बनाती हूँ। देखिए मेरे पास आइडियाज़ बहुत हैं और मैं अपने आप को बहुत किस्मत वाली समझती हूँ कि मुझे ये प्लेटफॉर्म मिला जहाँ पर मैं अपने सपनों को या अपने आइडियाज़ को पूरा होते हुए देख रही हूँ। मैं एक बहुत पॉजिटिव इंसान हूँ और मुझे पॉजिटिव लोग ही बहुत अच्छे लगते हैं। कभी भी मैं अपना कंपैरिजन किसी से नहीं करती क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से पता है कि दो इंसान कभी भी एक जैसे नहीं होते हैं। तो ऐसे करके देखिए मैंने ना एक तो बना लिया है, ऐसे ही मैं येलो भी बना लूँगी और उसके बाद एक मैंने जो है कि ब्लू कलर का बनाया है। तो तीन कलर के मैंने जो है कि ये देखिए रेडी कर लिए हैं। हमको छोटे-छोटे ही बनाने हैं और ये चीज़ हम क्यों बना रहे हैं वो अभी मैं आपको दिखाऊंगी। बहुत ही खूबसूरत सा ये है कि जब बन के तैयार होता है ना तो आपके कमरे में या कहीं पर भी इसको हैंग करेंगे तो बहुत ही वाइब्रेंट लुक देगा। तो अब ये क्या करना है कि जो तीनों ये हमने सर्कल बनाए हैं ना क्रोशिए से, इनको आपस में हमने जोड़ देना है। और एक देखिए मैंने ना छोटा सा वाइट कलर का भी बनाया था, वो हमें नीचे लगाना है, एक बेस देना है और इन तीनों को हमें सील देना है सुई धागे से। तो ये जो चारों है ना इनको सील देंगे, जो वाइट वाला है उसको नीचे लगाएंगे और वो जो तीन है उनको साइड में लगाएंगे। और उसके बाद मेरे पास एक टेसल पड़ा हुआ था, वो मैंने नीचे की साइड में लगा दिया है। आप वहाँ पर कोई मोती वगैरह या कुछ भी आप लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। अब ये देखिए हैंगिंग के लिए देखिए मैंने ना तीन डोरियाँ ली हैं सेम साइज़ की, और आप जैसे ऐसे देख रहे हैं ना, जैसे वीडियोस में आपको दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको निकालना है। और ये देखिए बहुत ही मिनटों में स्टार्ट ये रेडी हो गया है। यहाँ पर मैंने चूड़ी ली है, आप कोई भी की रिंग ले लें, कुछ भी ले लें, तो ऐसे करके आप उसके अंदर से इसको निकाल दें। तो आप जूट की भी रोप ले सकते हैं या ऊन का भी आप दो तीन बार आप फोल्ड करके उससे भी ये धागा बना सकते हैं। तो मेरे पास तो ये रखा हुआ था तो मैं इसका इस्तेमाल कर लूँगी। अब क्या करना है कि जैसे तीन से वो छः डोरियाँ हो गई, मतलब तीन को जैसे हमने अंदर डाल के निकाला ना तो वो छः हो गई। तो हर एक के अंदर से हमको दो दो करके डोरियों को निकाल देना है और ऐसे करके हमको बांध देना है। तो उम्मीद है कि मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रही हूँ, बाकी तो आप वीडियो के अंदर देख ही रहे हैं कि मैं कैसे चीज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए नीचे की साइड में हमने जो टसल्स है ना ये लगा दिया है, और आप चाहें तो दूसरा कोई कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो इनको मैं थोड़ा सा ना मतलब सही कर लूँगी, जो प्रॉपर जो कटिंग है ना उसको सही तरीके से कट करके, और ये रेडी हो गया है। बहुत ही सुंदर सा हैंगिंग प्लांटर बोल सकते हैं आप। इसके अंदर कोई भी आपके पास छोटे-छोटे Planters है ना वो डालकर आप कहीं पर भी इसको हैंग करें। और देखिए कितनी जल्दी ये बन गया और कितना कलरफुल है। आपको अगर पेंट वगैरह यूज़ नहीं करना है तो इस तरीके से आप प्लांटर बना लें ऊन के, और अपने घर के अंदर या आप कॉरिडोर में या बालकनी में जहाँ लगाना है वहाँ लगा लीजिए। ये वॉशेबल भी है, आप आराम से इसको धो सकते हैं।
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.
और हाँ, thanks to all my subscribers जिनकी वजह से मैंने यूट्यूब का एक स्टेप पूरा किया। तो मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।